दोस्तों, India और Pakistan की बात हो और किसी बाउंड्री डिस्प्यूट की बात ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। India के वेस्टर्न फ्रंटियर्स पर मौजूद Pakistan के साथ India का बॉर्डर दुनिया का one of the most contested border land है। सर साइरल रेडक्लिफ के द्वारा 1947 में बनाए गए इस बॉर्डर की लेगेसी India और Pakistan के बीच हुए कई वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट्स का कारण रही। फर्स्ट कश्मीर वॉर ऑफ 1948 के बाद 1949 में यूएन ने जम्मू एंड कश्मीर में एक सीज फायर लाइन डिमार्केट की, जिसको 1971 के इंडो पाक वॉर के बाद 1972 में हुए शिमला एग्रीमेंट के तहत लाइन ऑफ कंट्रोल में बदल दिया गया। एलओसी को नदर्न मोस्ट पॉइंट एनजे 9842 जो काराकोरम माउंटेन रेंज की सेल्टोरो रेंज पर लाई करता है, जो सियाचिन ग्लेशियर के साउथ वेस्ट में पड़ती है, वो 1984 में सियाचिन पर फिर एक बार वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट का कारण बना, जहां नॉर्थ में एलओसी India कश्मीर को Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर यानी पीओके से सेपरेट करता है, वहीं नीचे साउथ वेस्ट में sir creek गुजरात को सिंध से सेपरेट करता है और ये रीजन कम कंटेस्टेड नहीं है। 1999 में हुए कारगिल वॉर के जस्ट एक ही मंथ बाद 10 अगस्त 1999 को पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट इस रीजन में इंडियन एयर स्पेस में इंट्रूजन करते हुए पाए गए, जिसके चलते इंडियन एयरफोर्स का मिग 21 फाइटर ने इसको रन ऑफ कच्छ के ऊपर मार गिराया और इसमें Pakistan के 16 सोल्जर्स मारे गए, जिसके चलते दोनों कंट्रीज के बीच की टेंशन्स और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। लेकिन most of the time India और Pakistan के नेगोशिएशंस और पॉलिसी मेकर्स अपना सारा टाइम कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट और सियाचिन ग्लेशियर्स की कन्फ्रंटेशंस को रिजॉल्व करने में लगा देते हैं। इसी के चलते दोनों के बीच चल रहे दूसरे डिस्प्यूट्स जैसे गुजरात में sir creek और कश्मीर में वुलार नेविगेशन इशू को एक लो प्रायोरिटी स्टेटस दे दिया जाता है। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे ही इशू की बात करेंगे। वीडियो के टाइटल से आप समझ ही गए होंगे कि आज हम जिस डिस्प्यूट को एनालाइज करने जा रहे हैं वो है sir creek dispute. Sir creek आखिर है क्या, ये कहाँ पर लोकेटेड है, India और Pakistan के बीच इसको लेकर क्या विवाद है और उसको सुलझाने के लिए कौन-कौन से एफर्ट्स लगाए गए हैं, उनका कोई आउटकम अभी तक क्यों नहीं निकल पाया, आज ये सब जानेंगे इस वीडियो के जरिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका study iq में। दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि creek आखिर कहते किसे हैं। Creek एक ऐसा नैरो शेल्टर्ड वाटरवे होता है जो देखने में तो एक रिवर की तरह अपीयर होता है, लेकिन असल में उसकी डेप्थ रिवर से काफ़ी कम होती है। अगर दूसरे शब्दों में कहें तो ये एक मार्शी लैंड के ऊपर बहने वाली रिवर की एक माइनर ट्रिब्यूटरी या फिर एक स्ट्रीम के समान होती है। ये India, Pakistan और बाकी देशों में भी भारी मात्रा में देखने को मिलते हैं।
sir creek भी इसी तरह की 96 किलोमीटर लॉन्ग एक टाइडल एस्टुअरी है, जो इंडस रिवर डेल्टा के अनइनहेबिटेड मार्शलैंड्स पर पड़ती है। ये रीजन India और Pakistan के बॉर्डर पर पड़ने वाले एक डिस्प्यूटेड टेरेन है। sir creek India के the great Rann of Kutch के वेस्टर्न साइड में पड़ता है और ये India में गुजरात के कच्छ रीजन को Pakistan के सिंध प्रोविंस से सेपरेट करता है। आगे चलकर ये अरेबियन सी से जाकर मिल जाती है। ओरिजिनली India में इसको बन गंगा के नाम से भी जाना जाता था, लेकिन ब्रिटिश एरा में इसका नाम बदलकर एक ब्रिटिश कमिश्नर के नाम पर sir creek रख दिया गया। अगर इसकी Geography समझने की कोशिश करें तो इंडियन साइड पर sir creek इस रीजन में मौजूद सिक्स क्रीक्स में से एक है और वो हैं Vianwari creek, Pirsanai creek, Pabewari creek, Padala creek जो sir creek से 16 किलोमीटर साउथ ईस्ट की तरफ पड़ता है और ईस्टर्न मोस्ट कोरी creek जो sir creek से 34 किलोमीटर साउथ की तरफ पड़ता है। ये सभी India के अनडिस्प्यूटेड टेरिटरी में लाई करते हैं, लेकिन इनमें से वेस्टर्न मोस्ट creek यानी sir creek India और Pakistan के बीच में एक कंटेस्टेड इशू है। इसी वजह से ये रीजन एक hard to patrol marshy wetland border area बन जाता है, जिस पर कोई फेंसिंग या फिजिकल बाउंड्री भी मौजूद नहीं है। लेकिन यहाँ आखिर डिस्प्यूट है किस चीज़ का, आइए देखते हैं। दोस्तों, यहाँ डिस्प्यूट लाई करता है Pakistan और India के बीच की मैरीटाइम बाउंड्री लाइन की इंटरप्रिटेशन में। इस रीजन में India और Pakistan की मैरीटाइम बाउंड्री अनडिमार्केटेड है और यही उस डिस्प्यूट की जड़ है, या फिर कहिए कि ये इस डिस्प्यूट का ही एक रिजल्ट है। लेकिन इसको समझने के लिए हमें जाना होगा प्री इंडिपेंडेंट India की हिस्ट्री में, जब ये डिस्प्यूट सबसे पहली बार एग्जिस्टेंस में आया। बात है 1908 की, जब सिंध डिवीजन के रूलर और कच्छ के राव महाराज के बीच पहली बार ये मुद्दा दोनों प्रिंसिपैलिटीज के बाउंड्री इशू के रूप में सामने आया। इंडिपेंडेंस के पहले ये पूरा प्रोविंशियल रीजन ब्रिटिश India की बॉम्बे प्रेसिडेंसी का पार्ट था, इसलिए ये डिस्प्यूट बॉम्बे प्रेसिडेंसी की गवर्नमेंट के पास पहुंचा। बॉम्बे प्रेसिडेंसी की गवर्नमेंट ने 1911 में एक सर्वे कंडक्ट किया और 1914 में एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन वर्डिक्ट पास किया। इस वर्डिक्ट के चलते ये डिस्प्यूट सेटल कर दिया गया। अगले 40 से 50 इयर्स तक ये मुद्दा शांत रहा। 1947 में इंडिपेंडेंस के बाद सिंध Pakistan के पास चला गया, जबकि गुजरात India का हिस्सा बना। लेकिन 1960s में जब India Pakistan war के चलते दोनों के बीच आर्म्ड क्लैशेस देखने को मिले, तभी ये डिस्प्यूट फिर से उभर कर सामने आया। यहाँ Pakistan का कहना था कि ट्वेंटी फोर्थ पैरेलल के अलॉन्ग हाफ ऑफ रन Pakistan की टेरिटरी है, जबकि India का कहना था कि ये बाउंड्री रन की नदन एज से होकर जाती है। इसी डिस्प्यूट को लेकर दोनों के बीच हॉस्टिलिटीज जारी थीं।
1965 वॉर के बाद British prime minister Harold Wilson ने दोनों कंट्रीज़ को परसुएट किया कि वो इन हॉस्टिलिटीज़ को ख़त्म करें और इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल का सहारा लें। फिर क्या था, दोनों पार्टीज इस चीज़ के लिए एग्री हो गईं। इस मैटर को इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल फॉर आर्बिट्रेशन को रिफर कर दिया गया। इस ट्रिब्यूनल को Indo Pakistani western boundary case tribunal के नाम से भी जाना जाता है। इसने अपना फैसला सुनाया 19 फरवरी 1968 को, जिसके तहत पूरे रन का 90% india के हिस्से में आया और वहीं Pakistan के पास उसके द्वारा क्लेम किए जाने वाले 9000 किलोमीटर का केवल 10% उसके हिस्से में आया। जाहिर है कि Pakistan इससे नाखुश था और वो अब भी रन को अपनी टेरिटरी बता रहा था। उसका कहना है कि sir creek Pakistan के सिंध प्रोविंस में लाई करता है, जिसके चलते ये बाउंड्री creek के ईस्टर्न फ्लैंक पर स्थित हो जाती है और ये रीजन Pakistan की टेरिटरी में आ जाता है। दोस्तों, यहाँ गौर वाली बात यह है कि Pakistan के द्वारा दिए गए ये क्लेम्स 1914 में आए उस सिंध गवर्नमेंट रेजोल्यूशन पर बेस्ड थे, जो 1914 में सिंध डिवीजन की गवर्नमेंट और राव महाराज ऑफ कच्छ के बीच हुआ था। यहाँ स्पेसिफिकली बात करें तो इस रेजोल्यूशन के दो पैराग्राफ्स यानी पैराग्राफ 9 और पैराग्राफ 10 कुछ कॉन्ट्रडिक्टरी क्लेम्स करते हैं और वही क्लेम्स इस डिस्प्यूट की मेन वजह हैं। आइए पहले उनको गौर से देखते हैं। दोस्तों, इस रेजोल्यूशन का पैराग्राफ 9 क्लेम करता है कि कच्छ और सिंध का बॉर्डर लाई करता है to the east of Sir Creek. Pakistan इसी पैराग्राफ को बेस बनाकर अपने क्लेम्स करता है, लेकिन वहीं इस रेजोल्यूशन का पैराग्राफ 10 कहता है कि Sir Creek is navigable most of the year. तो India यहाँ इंटरनेशनल लॉ के थालवेक प्रिंसिपल को अप्लाई करता है। थालवेक प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग अगर दो देशों या पॉलिटिकल एंटिटीज के बीच की बाउंड्रीज पर कोई नेविगेबल वाटर बाउंड्री लाई करती है तो इस लॉ के अकॉर्डिंग उनकी असल बाउंड्री इस नेविगेबल वाटरवे के थालवेक को फॉलो करेगी, यानी ये बाउंड्री उस वाटरवे के प्रिंसिपल नेविगेबल चैनल के सेंटर में लाई करेगी। और अगर किसी रिवर के मल्टीपल नेविगेबल चैनल्स हैं तो वह स्ट्रॉन्गेस्ट करंट जो डाउनस्ट्रीम ट्रैवल के लिए यूज़ किया जाता है यहाँ पर वही कंसीडर किया जाएगा। तो पैराग्राफ 10 इस प्रिंसिपल को बेस बनाते हुए ये कहता है कि सिंध और कच्छ यानी Pakistan और India की बाउंड्री लाइन भी sir creek के मिडल में लाई करेगी। India इंटरनेशनल लॉ द्वारा दिए गए इसी प्रिंसिपल को फॉलो करता है और इसी के चलते United Nations Convention on the Law of the Sea यानी यूएनसीएलओस भी India की पोजीशन को सपोर्ट करता है। और यही प्रिंसिपल Pakistan के द्वारा क्लेम किए गए टर्मिनस पॉइंट को कई किलोमीटर्स दूर शिफ्ट कर देता है, जिससे Pakistan के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के several thousand kilometres Indian jurisdiction में आ जाते हैं। इसी थालवेक प्रिंसिपल को यूज करते हुए 1925 में एक मैप पब्लिश किया गया और इसके चलते मिड चैनल पिलर्स को भी इंप्लीमेंट किया गया। हालांकि Pakistan इस 1925 के मैप को निगेट नहीं करता, लेकिन उसका कहना वही है कि यह डॉक्ट्रिन केवल नॉन टाइडल रिवर्स में एप्लीकेबल होती है और sir creek एक टाइडल एस्टुअरी है।
यहाँ India Pakistan स्टैंड को ये कहकर रिजेक्ट करता है कि हाई टाइड में creek का नेविगेशन पॉसिबल है और थालवेक प्रिंसिपल उन्हीं इंटरनेशनल बाउंड्रीज पर एप्लीकेबल है जो टाइडल वाटर्स पर बनी है। यहाँ दोनों पार्टीज के लिए एक और मेजर इशू ये है कि over the years Sir Creek अपना कोर्स सिग्निफिकेंटली चेंज कर चुकी है और अगर थालवेक प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग किए गए बाउंड्री डिमार्केशन को करंट चैनल के ऊपर अप्लाई करते हैं तो India और Pakistan दोनों उस वेटलैंड टेरिटरी का कुछ पार्ट लूज करेंगी जो एक समय पर उनके प्रोविंसेस का पार्ट हुआ करता था। ये तो बात हुई इस डिस्प्यूट की टेक्निकलिटीज और दोनों पार्टीज के क्लेम्स की। अब देखते हैं कि इसको रिजॉल्व करने के लिए कौन-कौन से एफर्ट्स लिए गए हैं और आखिर क्यों वो आज तक सक्सेसफुल नहीं हो पाए। 1997 से लेकर 2012 तक इस डिस्प्यूट को लेकर दोनों कंट्रीज के बीच 12 राउंड्स ऑफ टॉक कंडक्ट किए जा चुके हैं, लेकिन दोनों ही साइड्स आज तक एक यूनानिमस रेजोल्यूशन पर नहीं पहुंच सकी। 2008 में हुए फोर्थ राउंड ऑफ टॉक्स के दौरान दोनों ने एग्री किया कि वो एक जॉइंट सर्वे के बेस पर एक जॉइंट मैप इशू करेंगी जिससे ये डिस्प्यूट खत्म हो सके। लेकिन कहा जाता है कि नवंबर 2008 में मुंबई पर हुए टेररिस्ट अटैक्स के बाद ये सारे एफर्ट्स नाकामयाब हो गए। यहाँ India ने भी प्रपोज किया कि technical aspects of law of sea यानी टेलोस के चलते पहले मैरीटाइम बाउंड्री को डिमार्केट कर सकते हैं, लेकिन Pakistan ने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया क्योंकि वो चाहता है कि पहले ये डिस्प्यूट रिजॉल्व हो और उसके बाद कोई भी बाउंड्री डिमार्केट की जाए। Pakistan ने किसी इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के पास जाने का प्रपोजल भी सामने रखा, लेकिन इस चीज़ को India ने रिफ्यूज़ कर दिया क्योंकि 1972 के शिमला एग्रीमेंट में ये तय किया गया है कि दोनों कंट्रीज के बीच कोई भी बायलैटरल डिस्प्यूट बिना किसी थर्ड पार्टी की इंटरवेंशन के ही रिजॉल्व किया जाएगा। लेकिन आपके दिमाग में अब ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर इस अनइनहाबिटेड मार्शलैंड की ऐसी क्या खासियत है कि दोनों ही पार्टीज इसको ज़रा भी लूज नहीं करना चाहती हैं। तो आइए नज़र डालते हैं इस रीजन की जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस पर। ये रीजन स्ट्रैटेजिक और मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से तो इतना क्रूशल नहीं है, लेकिन इस रीजन की कोर इंपॉर्टेंस लाई करती है इसके फिशिंग रिसोर्सेज में। जी हाँ, ये रीजन एशिया का one of the largest fishing ground माना जाता है। इसी के चलते दोनों देशों के फिशरमैन्स यहाँ पर फिशिंग करने के लिए आते हैं और एक अच्छी कैच के लालच में वो कई बार अपनी टेरिटरीज को पार करके एक दूसरे की टेरिटरी में एंटर कर जाते हैं। हालांकि यूएन लॉ के मुताबिक इस ऑफेंस के लिए एक मिनिमम पेनल्टी चार्ज करने के बाद बोट्स को रिलीज कर दिया जाना चाहिए, लेकिन ऐसा कम देखने को मिलता है। मोस्ट ऑफ द टाइम इन फिशरमैन्स को दूसरी टेरिटरीज की जेलों में कई कई सालों तक भी रहना पड़ता है, जो अगेन दोनों देशों के बीच एक बोन ऑफ कंटेंशन बन जाती है।
दूसरा इंपॉर्टेंट रीज़न है इस रीजन की पोटेंशियल इकोनॉमिक वैल्यू। माना जाता है कि इस मार्शलैंड के सी बेड पर शेल गैस और हाइड्रोकार्बन्स अबेंडेंस में पाए जाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इस creek के ऊपर पूरा कंट्रोल दोनों में से किसी भी कंट्री के एनर्जी पोटेंशियल के लिए एक क्रूशियल डिटर्मिनेंट होगा, क्योंकि United Nations Convention on the Law of the Sea यानी यूएनसीएलओस के मुताबिक एक कंट्री अपनी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की रिसोर्सेज को कमर्शियल यूज़ के लिए एक्सप्लोर कर सकती है। इसके अलावा इस creek में सिचुएटेड हरामी नाला जैसे रीजन्स इलीगल ड्रग ट्रैफिकिंग के लिए एक्सप्लॉइट किए जाते हैं। और तो और इस रीजन का यूज़ करते हुए कई बार टेररिस्ट India में भी एंटर कर जाते हैं। छब्बीस ग्यारह के मुंबई टेररिस्ट अटैक्स इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। तो दोस्तों, अब आप समझ ही गए होंगे कि क्यों ये रीजन इतना क्रूशल बन जाता है। तो इसलिए दोनों कंट्रीज़ को चाहिए कि वो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को डबल अप करके इस इशू को बायलेटरली सॉल्व करें। तो दोस्तों, ये थी कहानी sir creek dispute की। आपके हिसाब से इस इशू को रिजॉल्व करने के क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस हो सकते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।